Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है Taruna with pammi. मैं Taruna स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आप सबको पता है कि मैंने अभी कुछ दिन पहले घमु जी की वीडियो बनाई थी, I think एक से दो दिन पहले की बात है वो। तो उस वीडियो के ऊपर एक कमेंट मेरे को इतना वाहियात कमेंट आ रहा है, कंटिन्यू कमेंट आ रहा है। उस, उस, उस कमेंट के साथ साथ कम से कम चार पांच आईडी वो बनाकर सेम कमेंट कर रहा है, ठीक है। अगर तेरे अंदर दम है ना, अगर तू सच में अपनी माँ की औलाद है और तेरा एक ही बाप है, अगर तेरा एक ही बाप है और सच में तू अपनी माँ की औलाद है, तो जो कमेंट तू लिख कर डिलीट कर रहा है, दम रख कि उस कमेंट को वहीं पर छोड़े, ठीक है। कम से कम नहीं तो सात आठ, सात से आठ मैंने तेरे जो कमेंट्स हैं अलग अलग नाम से अलग अलग आईडी बनाकर, तू इतनी मेहनत कर क्यों रहा है, मुझे समझ में नहीं आता। तू इतनी मेहनत कर किस ले रहा है? क्योंकि घमु के पास तेरी कुछ चल नहीं रही है। अगर तेरी चलती तो यहां पर आकर तू कमेंट नहीं करता। मैं कंटिन्यू दो दिन से तुझे देख रही हूँ, दो दिन से तू वीडियो पे आकर गं-, गंदे गंदे कमेंट कर रहा है और तू ये साबित कर रहा है कि वो तू खुद ही है, ठीक है, क्योंकि तेरा बस नहीं चल रहा है। जिस तरीके से घमु जी ने बोला और, और उनकी जो वीडियो आई थी उसमें उन्होंने बोला है कि तू इतना उन्होंने नहीं बताया जितना तू कमेंट करके बता के जा रहा है। अपनी जो इमेज है ना वो तो खुद वहां पे बता रहा है कि मैं किस तरीके का बंदा हूं, ठीक है। उसने जो आरोप, आरोप लगे हैं ना कि तू रेप के रेप भी तूने करने की कोशिश की है, उनके भाइयों को मारने की कोशिश की है, उनके ऊपर, मतलब मैं तो वर्ड में भी यूज नहीं कर सकती, इतना गंदा आदमी है तू, ठीक है। अगर तेरे अंदर इतनी सी भी शर्म बाकी रह गई है ना और तेरे अंदर थोड़ी बहुत भी इंसानियत है और तू सच में अपनी माँ की औलाद है, तो कमेंट लिख के जा, उसको डिलीट मत कर। जो तू लिखता है उसको छोड़ वहीं पर, क्योंकि मैं चाहती हूं कि और पब्लिक पढ़े उस कमेंट को, ठीक है। और तेरे मुंह के अंदर ना वो गू भरे, जब तुझे समझ में बैठेगा क्या तू करके आ रहा है क्या नहीं करके आता। ते-, तूने क्या सोचा कि तू इस तरीके से कमेंट करेगा और मैं तो डर जाऊंगी और मैं आके बैठ जाऊंगी? भाई साहब सुन, तेरा ना ऐसी औरतों से पाला पड़ने वाला है अब, क्योंकि अगर घमु जी को जल्द से जल्द न्याय नहीं मिला तो तेरा ऐसी औरतों के साथ पाला पड़ेगा। तू ना ऐसे अपने सिर पकड़ के बैठेगा कि वो कौन सी घड़ी थी जब मेरी घमु से शादी हुई थी, और वो कौन सी घड़ी थी, कौन सा ग्रह मेरे ऊपर बैठा था जब मैंने घमु के ऊपर हाथ उठाया था, जब ये बात इतनी ज्यादा बड़ी थी। उस दिन तू कोसेगा उस दिन को अपने लिए। और तू अगर ये चाहता है कि तेरी इस वीडियो, तू इस तरीके से कमेंट करेगा और मैं डर जाऊंगी और वीडियो अपलोड नहीं करूंगी, बेटा वीडियो तो मैं अपलोड करूंगी, और जब तक वीडियो अपलोड करूंगी जब तक हमको न्याय नहीं मिलता। तू कहां तक रोकेगा, रोक के दिखा लियो। अगर तेरे अंदर दम है तो तू रोक के दिखा दे, ठीक है। अगर तेरे अंदर दम है तो तू रोक के दिखा दे। मैं तो बनाऊंगी, मैं भी बनाऊंगी और चार लोगों को और बोलूंगी कि वो भी बनाए।
मैंने जब वीडियो बनाया था तूने क्या बोला कि तुझे वो, तूने बोला कि तुम्हें उस चीज के बारे में नहीं पता। तूने ये चीज बोला ना, तुम्हें उसके बारे में नहीं पता कि वो क्या करती है क्या नहीं करती है, यही बोला ना तूने। तो मैंने तेरे को उस कमेंट सेक्शन में क्या लिखा था, अगर तुम सच्चे हो, क्योंकि मुझे नहीं पता कि तुम कौन हो। तुमने एक डीपी, एक में तो तुम्हारी डीपी थी जिसके अंदर तुमने व्हाइट कलर की शर्ट पहनी हुई थी, उसको मैंने लिया है, मैं अभी इसमें कहीं ना कहीं लगा दूंगी, अदरवाइज नहीं तो मैं उसको थंबनेल में लगा दूंगी, ठीक है। कोशिश मैं पूरी करूंगी कि जिस मैंने ली थी और मैंने अपने हस्बैंड के फोन में भी स्क्रीनशॉट लिया है, बट अभी फिलहाल हस्बैंड घर पर नहीं है, जब भी आते हैं मैं उसका स्क्रीनशॉट या फिर थंबनेल लगा दूंगी। अगर इस वीडियो में नहीं हुआ तो नेक्स्ट वीडियो में जरूर से जरूर लगा दूंगी कि वो कौन सा बंदा है और उसको शायद घमू जी पहचान जाए कि उनकी पहचान का है तो पता चल जाए, ठीक है। व्यूज के लिए मैं ये कर रही हूँ। मेरी वीडियो जाकर देख, मेरी वीडियो जाकर देख, मेरा काम रिएक्शन देने का है और औरतों के साथ खड़े होने का है। तेरे जैसे नामर्द इंसान के ऊपर जो मर्द कहने, कहलाने के भी लायक नहीं है, जो इस औकात ही नहीं है उसकी कि उसके लिए कोई अच्छा इंसान दो वर्ड अपने बोल सके। तू अपने आप को विकलांग कहता है, ठीक है, पर तेरे हल्की सी हल्की सी झलक है तेरे पैरों में, बल्कि तू विकलांग नहीं है। अगर तू विकलांग होता तो तुझे उस दर्द का एहसास होता जिस तरीके से तू मार रहा है उसके भाइयों को, उसको मार रहा है, और फिर तुझे एक सहानुभूति चाहिए कि तू एक विकलांग है, तू एक विकलांग है तो तेरे ऊपर कोई नेगेटिव वीडियो ना बनाए, तेरे ऊपर कोई नेगेटिव कमेंट ना करे, बस तुझे सपोर्ट करे और तेरी तुझे सहानुभूति दे। यही चाहता है ना तू बेटा। अभी तक तो तू घमू से ही पंगे ले रहा था, अब तूने पंगे लिए Taruna से, तो जब तक तेरी खाल ना निकल जाए जब तक तो मुझे चैन आने से रहा। अब तो मैं इंतजार करूंगी उस फैसले का, घमू के सपोर्ट में फैसला आएगा, ठीक है, घमू के हक में फैसला आएगा, उस दिन का इंतजार करूंगी और दुआ करूंगी परमात्मा से कि वो टाइम जल्द से जल्द आए और तेरे साथ घमू कभी ना रहे। तुम लोगों ने क्या शर्त रखी कि उसके उसको समझौता कर लेना चाहिए। समझौता करने वाली ऐसे तेरे अंदर कौन से गुण है, कौन से गुण हैं जो तेरे साथ समझौता करके रहा जाए? तो फिर पिएगा तो फिर पी के हाथ उठाएगा, फिर तू मारेगा, फिर बच्चों को जलील करेगा, उनके आगे उनकी माँ को गंदा संदा बोलेगा, चौबीस घंटे गाली निकालेगा। ऐसे बच्चों को संस्कार मिलेंगे? ऐसे संस्कार देंगे क्या? कुछ लोग हैं जो ये चीज बोलते हैं कि मत करो, समझौता कर लो, बच्चों की लाइफ खराब हो जाएगी। तो उन लोगों से एक सवाल है मेरा, अगर बच्चों की लाइफ उस चीज से खराब होती है तो एक चीज सोचिए, बच्चों का ठेका सिर्फ माँ ने ले रखा है, बाप का कोई फर्ज नहीं है कि अगर बच्चों के आगे वो गंदी लैंग्वेज यूज कर रहा है, उससे उसके बच्चों पे भी तो गलत असर पड़ रहा है ना। वो ठेका नहीं है उसका, उसका ठेका है सिर्फ ये कि वो एक मर्द है और एक बाप है। तो बाप की जिम्मेदारी, अगर बच्चा बिगड़ता है तो माँ की जिम्मेदारी है, गाली सिखाएगा बाप और बिगड़ा तो माँ की जिम्मेदारी है, ठीक है। जो बेटा आज इतना अच्छा है, कल को अपने बाप की करतूत देखेगा और वो बाप जैसा बन गया तो सोच के जवाब दीजिएगा मुझे। तू जो है ना उससे भी ज्यादा गिरता जा रहा है। अभी तक तो हम लोग ये सोच रहे थे कि नहीं चलो छोड़ो, मैं इस वीडियो को बिल्कुल भी नहीं बनाने वाली थी, क्योंकि अगर मैं बनाती तो उसका नेक्स्ट, उसके बाद ही मैं वीडियो अपलोड कर देती। पर जब मुझे इस तरीके से कमेंट ज्यादा आने लगे तब मुझे लगा कि ये बंदा एक ही बंदा है और तेरे अलावा कोई और नहीं है ये, क्योंकि तेरी जो बोलने के तरीके हैं, जो तू कमेंट टाइप करता है ना उस तरीके से, और तू उसमें गाली का यूज करके जा रहा है, और तेरे हर कमेंट मैं हाइड कर रही हूँ कि दोबारा तेरा कमेंट मेरे चैनल पर कभी नहीं आ सकता। फिर तुझे पता है कि तेरा कमेंट मैंने ब्लॉक कर दिया है, फिर उसके बाद से तू क्या कर रहा है, नई आईडी बना रहा है, फिर आके कमेंट कर रहा है। तो बेटा वो तू ही है, तेरे अलावा मैं किसी और को गाली क्यों दूं, क्योंकि वो तू है। तो वेट एंड वॉच कि घमु को तो न्याय मिलेगा और तुझे तो सजा मिलेगी मिलेगी। इतनी गंदी और ओछी हरकतें जो तू कर रहा है ना, तो तू सुधर जा। अगर नहीं सुधरेगा तो बेटा तू सोशल मीडिया पे तो आ ही गया है, ठीक है। तूने जो एक सहानुभूति वाला काम किया, जो एक बात बताऊं, पीता हर एक बंदा है, चाहे वो अधिकारी हो, चाहे वो चपड़ासी हो, चाहे वो कोई भी वर्क करता हो। 95% लोग ड्रिंक करते हैं, पर इसका मतलब ये नहीं है कि सारे के सारे जो ड्रिंक करते हैं वो अपने घर में क्लेश करते हैं, ठीक है। 25% घरों के अंदर क्लेश नहीं होता ड्रिंक करने के बाद, पर बाकी के जो बचे लोग हैं उनके घर में क्लेश होता है। घमु की इस एक आवाज के ऊपर पता नहीं कितनी सारी औरतों के अंदर हिम्मत आई है कि वो भी एक्शन ले और वो भी अपने लिए खड़ा हो। तो हमें नहीं लगता कि घमु ने कुछ गलत किया है। और एक सबसे अच्छी बात बताऊं उसकी, इस सिचुएशन के साथ गुजरने के बाद भी ना, जो उसके आगे सिचुएशन चल रही है, रोज रोज के कोर्ट के आगे चक्कर लगाने, रोज के अपने पुलिस थाने में जाना, आना जाना करना और अपने बच्चों को देखना, ये तो शुक्र है कि आंटी जी का, उनकी मम्मी का, कि वो बच्चों को देख रही हैं, क्योंकि तेरे जैसे के भरोसे तो कोई छोड़ भी नहीं सकता, जिस तरीके का तू इंसान है। और जो लोग कह रहे हैं ना कि समझौता कर लो, मानते हैं कि अगर समझौता कर लिया, समझौता करने के बाद वो महीने दो महीने ठीक रहा, और इस टाइम तो उसकी बदनामी बढ़िया वाली हो चुकी है।
क्या पता कल को वो घमु के साथ कुछ ऐसा कर दे कि दोबारा घमु अब तो बोल रही है और हम लोग उसके साथ हैं। तो प्लीज घमु जी यही कहूंगी कि जब हम लोग तुम्हारे साथ हैं तो कोई भी फैसला लीजिएगा, ये सोच के लीजिएगा कि ये छोटी बात नहीं है, ये अब आपकी लड़ाई आपकी नहीं है, ये हर एक उस औरत की लड़ाई है जो अपने घर में क्लेश के बीच में दबी हुई है और आपकी वजह से एक उनको बोलने की और अपने अंदर एक हिम्मत उनके अंदर आ रही है सिर्फ आपको देखकर। तो आप ऐसा कोई भी फैसला ना लीजिएगा जिससे कि आपके बच्चे और आपकी फिर से वो लाइफ वहीं पर राउंड राउंड घूमने लगे। और हम नहीं चाहते हैं कि ऐसा कुछ दोबारा हम देखें और सुने, क्योंकि ये जो दर्दनाक आपके साथ हरकतें हुई हैं, जो आपको मारा गया है, पीटा गया है, तो अगर ये चीज़ एक आदमी के साथ औरत कर दे, कर दे ना तो उसको पता है बहुत गलत गलत नाम दे देते हैं। पर हाँ, ये चीज़ अगर एक आदमी करता है तो वो मर्द है, उसको हक है कुछ भी करने का। कौन से एग्रीमेंट साइन करके लेके गया था जो उसको हक है? जितना हक उसको जीने का है ना, तो इतना हक उस औरत को भी जीने का है। तुझे भी तेरी माँ ने जन्म दिया है, उसको भी उसकी माँ ने जन्म दिया है। फर्क संस्कार का है। उसकी माँ ने उसे ऐसे संस्कार दिए हैं कि बेटा गलत के आगे झुकना मत, बेशक सिर कट जाए। तो तेरे जो संस्कार हैं, जो तुम्हारी फैमिली के संस्कार दिए गए हैं, तो बेटा वो तो साफ पता चल रहा है, ठीक है। तो ये थी मेरी वार्निंग कि आगे से अगर तुझ में दम है तो अगर तू कमेंट करता है तो उस कमेंट को डिलीट ना करना, अगर तेरे अंदर दम है तो। इंतजार करूंगी तेरे कमेंट का और तेरी नई आईडी का, क्योंकि अब तक सात से आठ आईडी तो मैं तेरी ब्लॉक कर चुकी हूँ। पता नहीं तेरे पास इतने कॉन्टैक्ट हैं या इतनी तेरे पास सिम है। I think SIM की तो जरूरत नहीं बनती है, नई नई आईडी एक यूट्यूब में बना सकते हैं, तो शायद वही गेम तू खेल रहा है। जस्टिस फॉर घमु। हम चाहते हैं घमु को जल्दी से जल्दी न्याय मिले और ऐसे दरिंदे को जल्द से जल्द सजा मिले, जो अपने घर की औरतों के ऊपर तो गंद बोलता ही है, बाहर की सोशल मीडिया की लेडीजों के ऊपर भी गंद उछाल रहा है। सुधर जा, वरना बहुत बुरी पड़ेगी तुझे। इससे आगे कुछ नहीं कहूंगी।
और इस वीडियो को यहीं एंड करूंगी। आपको इस वीडियो में कौन सा पार्ट अच्छा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और जो भी मेरे पास अगर कमेंट हुआ तो मैं देखूंगी, नहीं तो एड स्क्रीन में कहीं ना कहीं लगा दूंगी। अगर इस वीडियो में मिल गया तो ठीक है, क्योंकि वो मैंने अपने हस्बैंड के उसमें स्क्रीनशॉट लिया है। काफ़ी मेरी वहां पर बहस हुई उसके साथ, वो दो चार बहस होने के बाद वो उसको डिलीट कर देता है, पर फिर भी बेचिंतित रहे वो। उसकी एक दो क्लिप में मेरे पास फोटो आई है, बाकी क्लिप में उसका नाम मेंशन नहीं है। नाम मेंशन है, नाम भी अलग अलग आईडी से अलग अलग नाम है, एक नाम से वो मैसेज नहीं कर रहा है, पर कमेंट उसका एक ही रहता है, गंदी गालियां रहती हैं और घमु का जो नाम है उसको वहां वो लेता है बहुत गंदी तरीके से। तो ये सोशल मीडिया पे मैं इस तरीके से उन कमेंट्स का, उन लैंग्वेज का यूज़ नहीं कर सकती हूँ, यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ होता है। पर तूने जो लिया है ना, बहुत गलत लिया है और बहुत गलत औरत से पंगा लेने आ गया तू। घमु नहीं हूँ, Taruna हूँ, नाम याद रखियो, Taruna, और पीछे राठौड़ लगता है, नहीं पता तो जाके सर्च करना कि राठौड़ कैसे होते हैं।